ऐखी आज मैंने वहत सुंदर डिजयन बनाया है कि इसको आफ स्वेटर में कार्डीगन में जैकिट में बच्चों प्रॉजेक्ट पर अप्लाय कर सकते हैं ये देखिए कितना सुंदर बना है ये इसका front है और ये इसकी back side है ये देखिए अब मैं आपको इसको बनाना बताऊंगे ये कैसे बनाया गया है यह मैंने 7 फंदों से बनाया है, अभी मैं आपको बनाना बताती हूँ, अब मैं आपको बना कर दिखाती हूँ, यह कैसे बनाना है, यह मैं एक केवल बना रही हूँ, यह देखिए, 2 फंदे मैंने साइड के लिए सिंपल बुने हैं, 2 फंदे उटे, यहां से डिजैन सुरू ह होता है ये फर्स्ट वाला फंदा जो है इसको कैसे बुनना है ये देखिए इस परकार से आगे दागा रखके पिछे की तरब बुनना है ऐसे 1 2 3 4 5 5 फंदे इस परकार से बनाने हैं 5 फंदे बनाने के बाद अब 6 और 7 ये 2 फंदे हम यहाँ पर 2 का 1 करेंगे क्योंकि हमने इसका एक फंदा आगे बढ़ा दिया है फंदो का लेवल ब्राबर करने के लिए हमैं एक फंदा गटाना पड़ेगा तो हम यहाँ पर साइड में फंद गटाएंगे अब दो फंदे फिर से उल्टे और 2 फंदे ये सीड़े अब उल्टे साइड में ये देखे, जो फंदे हमने इदर उल्टे किये थे, उल्टी साइड से इनको हम सीधा बुनेंगे, दो फंदे सीधे, दागा बनी तरफ, और यहाँ पर ये 7 फंदे, उल्टा उल्टा बुनेंगे, फिट दो फंदे, सीधे, दो फंदे उल्टे, अब उल्टी साइड, कम्प्लीट होई, सीधी साइड, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दागा पीछे, अब यहाँ पर हम पहले यहाँ पर जाली नहीं डालेंगे, यहाँ पर पहले पीछे दागा करके इस फंदे को बुनेंगे, जो जाली पहले हमने बनाई थी, इस फंदे को सिंपल बुनेंगे, फिर दागा अगे करेंगे, और इस फंदे को, यहाँ पर अब हम, पहले हमने 5 फंदे बनाए थे, अब हम यहाँ पर 4 फंदे बनाएंगे, यह देखे, 4 फंदे कंप्लीट होगे, अब यह 5 और 6, यह 2 फंदे बचे, तो इन दोनों का हम एक करेंगे, फिर दागा अपनी तरफ करके, 2 फंदे उल्टे, और 2 फंदे सीधे, अब उल्टी साइड, सबी रो हमारी इसी परकार से बनेंगी, जैसे पैदे बनाई हैं, 2 फंदे सीधे, और 7 फंदे उल्टे, इस तरह से दागा पीछे करके, 2 फंदे सीधे, 2 फंदे उल्टे, अब आगे हम, आगे, सीधे साइड, 2 फंदे सीधे, 2 फंदे उल्टे, अब यहाँ पर हम, 2 फंदे ये देखिए, जे जाली के बड़े हुए फंदे हैं, उनको सीधा बनेंगे, ऐसे, फिर दागा पनी तरफ करके, फिर से फंदा बनेंगे, और अब 3 फंदे सिंपल बनेंगे, 3 फंदे सिंपल बनेंगे, फिर दागा पनी तरफ करेंगे, यह देखे इस तरह से पहले हमारी डिजाइन बनेंगी यह उल्टे साइड सभी रो एक प्रकार से ही बनेंगे 7 फंदे उल्टे और 2 फंदे सीधे इस प्रकार से अब सीधी साइड 2 फंदे उल्टे डागा पीछे करके 3 फंदे पहले हम सीधे बनेंगे यहां देखिए यहां पर हम जाली डालेंगे और 2 फंदे सीधे बुनेंगे यह 2 फंदे हमारे सीधे बुन गए अब यहां पर गटाएंगे यह देखिए दागा अपनी तरफ करके 2 फंदे उल्टे 2 फंदे सीधे इस परकार से बहुत ही साइड में बहुत ही सिंपल डिजाइन है और बहुत ही आसान है बनने के बाद बहुत ही सुन्दर लगता है अब स्वेटर में डालिए कार्डिगन में डालिए जैकेट में डालिए बहुत ही अच्छा लगेगा यह डारक कलर वो यह लाइट कलर बहुत ही सुन्दर बनता है अब आगे हम सीड़ी साइड यह देखें लोफंदे ऊटे यहाँ पर यह फोर फंदे बहुत है फंदे हम सीधे बुनेंगे 1,2,3,4 फोर फंदे सीधे बुनें डागा अपनी तरफ करके इस फंदे पर हमने जाली डाली और यह दो फंदे हम एक करेंगे अब यहाँ पर हमारे शरफ तू फंदे बचे हैं एक शिम पर औरी ती इस तरह से हमें एक एक करके सभी फंदों को कम करना है और जाली की सायता से पीछे की तरफ से बढ़ाना है रूटी साइड में सभी रो हमारी पराबर चलेंगी यह देखे दो फंदे उटे अब यहाँ पर हम फाइफ फंदे शीदे बुनेंगे यह देखे यह तो फंदे यह बचे हैं तो यह आगे दागा करके इन टू फंदे का भी हम वन करेंगे इस परकार से यह हमारी डिबी कम्प्लीट हो गई है अब दूसरी डिबी कैसे शुरू करनी है आप यह देखिए यह उटी साइड से हम कम्प्लीट कर लेते हैं उटी रो विशी परकार से बनेंगी और यह उटी साइड हमने कम्प्लीट कर लेते हैं यह देखिए दो फंदे उटे दागा पीछी अब यहां पर देखिए अमारे सेवन फंदे वापेस कम्प्लीट हो गए अब फिर से हम यहां पर जैसे फर्स्ट रो डाले थी उसी परकार से डालेंगी यहां पर तो हम जाली डालेंगे फर्स्ट पंदे पर ऐसे ऐसे और बीच के 5 फंदे सिंपल बुनेंगे और ये देखिए एक ये चैन का फंदा और एक ये जाली वाला फंदा अब इन दोनों को एक करेंगे ऐसे इस परकार से हमारा दूसरी डिबी बन जाएगे यहां से शुरू होगी दूसरी डिबी और इसी फंदे के उपर एक एक करके आप सबी फंदे गठाते रहें और आगे इस डिजाइन को बढ़ाते रहें अब बनने के बाद ये डिजाइन किस परकार से दिखाई देगा ये मैं आपको दिखाती हूँ ये देखिए दूसरी डिबी बनने के बाद यहां से हमने फर्स्ट डिबी शुरू की थी और सेकंड डिबी यहां से शुरू की था यह सेकंड डिबी यहां पर आकर पूरी हो जाती है यह देखिए और इस परकार से दिखाई देती है एकदम बर्फी के माफिक अगर आपको अमारा डिजाइन अच्छा लगे पसंद आए तो लाइक कीजी, शेर कीजी, कोमेंट कीजी और सस्क्राइब जरूर कीजी